Hello everyone, namaskar, welcome back to learnwithsimran. I hope you all are doing well and staying safe at your places. So I am back with a new video जिसका टाइटल रहने वाला है वृद्धि और विकास, यानी कि हमारा GROWTH AND DEVELOPMENT। तो आज हम जानेंगे कि ग्रोथ और डेवलपमेंट अलग-अलग क्या होते हैं और साथ में इन दोनों के बीच में आखिर अंतर क्या है। तो शुरू करते हैं। तो सबसे पहली बात तो ये कि हम लोग जो हैं वो ग्रोथ और डेवलपमेंट को सिनोनिमसली यूज करते हैं, यानी हम उनको समानार्थक की तरह हम उनका उपयोग करते हैं अपने, अ, डे टू डे लाइफ में। लेकिन ग्रोथ और डेवलपमेंट जो है वो दोनों अलग-अलग हैं, दोनों अलग-अलग कॉन्सेप्ट हैं। लेकिन जो ग्रोथ और डेवलपमेंट है उन दोनों का रिजल्ट क्या होता है, हमारे शरीर के अंदर या हमारे, अ, जो पर्सनैलिटी है उसके अंदर कोई भी बदलाव यानी चेंज, यानी ग्रोथ और डेवलपमेंट दोनों का ही जो रिजल्ट होता है वो चेंज होता है, वो बदलाव होता है। तो हम शुरू करते हैं ग्रोथ के साथ कि सबसे पहले ग्रोथ क्या होती है। तो अगर हम ग्रोथ की बात करें तो by growth we mean physical changes, यानी कि हमारी बॉडी के अंदर, हमारे शरीर के अंदर जो, अ, मतलब हमारे, यानी कि हमारे अंदर जो फिजिकल चेंज, फिजिकल यानी शारीरिक और चेंज मतलब बदलाव, यानी हमारे अंदर जो शारीरिक रूप से जो बदलाव आते हैं वो कहलाती है हमारी वृद्धि, वो कहलाती है हमारी ग्रोथ। ठीक है, अब वो फिजिकल चेंज किस किस तरह से हो सकते हैं, वो हो सकती है हमारी हाइट के रूप में। किसी एक चाइल्ड है उसकी हाइट जो होती है वो इंक्रीज होती है, तो वो किस वजह से होती है, वो उसकी ग्रोथ की वजह से होती है। उसके बाद हम जो वेट होता है जो हमारा, वो किसका रिजल्ट होता है, वो भी हमारा ग्रोथ का रिजल्ट होता है। एक, अ, हमारे जो है साइकोलॉजिस्ट रहे हैं एल के फ्रैंक, उन्होंने एक, अ, डेफिनेशन दी, एक परिभाषा दी है। उन्होंने कहा कि the changes that occur in any physical aspect are known as growth, यानी कि किसी भी प्रकार का कोई भी बदलाव जो मनुष्य के अंदर उसके शारीरिक रूप में आता है वो उसके अंदर वृद्धि कहलाता है। ठीक है, यानी कि अगर किसी मनुष्य के अंदर if any any human being is facing any of the physical change that is known as growth. ठीक है, अब उसके बाद हम बात करते हैं कि जो एक ग्रोथ होती है, अब जो ये ग्रोथ है ये कब तक होगी? ये जो ग्रोथ होती है ये बर्थ से लेकर एक टाइम पीरियड तक होती है, यानी कि ये कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस नहीं है। जो हमारी ग्रोथ है वो कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस नहीं है, वो अडोलसेंस तक जाके, यानी कि वो हमारी किशोर अवस्था के बाद एक मैचुरेशन पॉइंट आता है, जब हम मैच्योरिटी तक पहुँच जाते हैं, उसको अटेन कर लेते हैं, तब हमारी जो ग्रोथ है वो रुक जाती है, दैट स्टॉप्स। वहीं अगला जो इसका पॉइंट है वो ये है कि जो फिजिकल ग्रोथ होती है वो हमारे अंदर क्वांटिटेटिव चेंजेस, अ, को बताती है, यानी जो हमारे फिजिकल चेंजेस हैं वो क्वांटिटी में हम उसको मेजर कर सकते हैं, वो मेजरेबल होती है। यानी कि जो हमारी हाइट है, हम बोल सकते हैं कि पहले मेरी हाइट तीन फुट थी, अब मेरी हाइट जो है चार फुट कुछ इंच हो गई है। तो यानी कि ये क्वांटिटी है, ये एक नंबर है, ये एक संख्या के रूप में हम अपनी वृद्धि को, हम अपनी ग्रोथ को माप सकते हैं, हम उसको मेजर कर सकते हैं। अगला पॉइंट, जो ग्रोथ होती है वो परसीवेबल होती है, यानी कि हम उसको देख सकते हैं, हम उसके पास हमा-, हमारे पास उसके एविडेंस होते हैं, यानी हमारे पास उसके कुछ सबूत होते हैं जिनको हम देख करके कह सकते हैं कि हाँ भाई मेरी ग्रोथ हुई है। जैसे कि अब वो एविडेंस, एविडेंस क्या है, वो एविडेंस होते हैं हमारी हाइट, हमारा वेट, या हम कितने नंबर में हमारी ग्रोथ हुई है कि भाई कितना पहले हमारा वेट था, अब हमारा कितना वेट हो गया, यानी हमारे पास एविडेंसेस है, हम उसको मेजर कर सकते हैं किसी संख्या के अंदर।
अब उसके बाद और कुछ पॉइंट्स हैं हमारे पास ग्रोथ के, जैसे कि आ, सबसे पहला बात तो जैसे हमने बात की कि जो ग्रोथ होती है वो हमारा आ, किस चीज़ में रिजल्ट करता है, हमारी increase in weight and size, ठीक है। अगर हमारे हाइट के अंदर या हमारे वजन के अंदर या किसी भी प्रकार से हमारे शरीर के अंदर कोई भी बदलाव आता है, ठीक है, वो क्या कहलाता है, हमारी ग्रोथ, यानी हमारी वो वृद्धि कहलाता है। उसके बाद जो हमारी वृद्धि होती है वो हमारी क्वांटिटेटिव होती है, वो संख्यात्मक होती है, ठीक है, उसको हम संख्या में, उसको हम नंबर्स में लिख सकते हैं। उसके बाद जो हमारी ग्रोथ होती है वो कॉन्टिन्यूअस, वो निरंतर चलने वाली नहीं होती है, वो एक समय के बाद, वो एक किशोर अवस्था के बाद वो रुक जाती है। उसके बाद जो ग्रोथ होती है वो सबसे ज्यादा फास्ट कब होती है, वो सबसे ज्यादा तीव्र गति से कब होती है हमारी वृद्धि, वो होती है इन्फेंसी के समय, जब हम जीरो से दो वर्ष तक की जो हमारी आयु होती है उस समय जो हमारी वृद्धि होती है, जो एक छोटा बच्चा होता है आपने देखा है कि वो एकदम से बड़ा हो जाता है, तो वो जो होती है वो हमारी ग्रोथ जो है वो सबसे रैपिडली उस टाइम पे होती है, ठीक है। उसके बाद ये कहा जाता है कि जो ग्रोथ है वो पॉजिटिव भी हो सकती है, वो नेगेटिव भी हो सकती है, यानी कि अब हमारा जो वेट है वो बढ़ भी सकता है, वो घट भी सकता है। और ऐसा कहा जाता है कि जब मनुष्य की हाइट बढ़ती है, जब किसी इंसान की हाइट बढ़ती है, when the height increases the weight automatically decreases, ठीक है। जब कोई है उसके बाद जो हमारा जो ग्रोथ होती है उसको क्या क्या चीजें अफेक्ट करती हैं, जो हमारी ग्रोथ है उसको अफेक्ट करती है हम कैसा भोजन खाते हैं, हमारी कैसी फिजिकल एक्टिविटी है, या हम कितनी एक्सरसाइज कर रहे हैं, तो ये चीज़ जो है ये हमारी ग्रोथ को अफेक्ट करती हैं। अब चलते हैं हम डेवलपमेंट की ओर, यानी कि अब हम चलते हैं विकास की ओर। तो विकास ग्रोथ से काफ़ी बड़ा कॉन्सेप्ट है, ठीक है। ग्रोथ को हम एक नैरो कॉन्सेप्ट के रूप में देखते हैं, वहीं जो डेवलपमेंट है उसको हम एक वाइडर यानी एक बड़े कॉन्सेप्ट के रूप में देखते हैं। और जो ग्रोथ है वो डेवलपमेंट का ही एक हिस्सा है, यानी जो हमारी वृद्धि है वो विकास का ही एक भाग है। जो हमारी वृद्धि होती है, जो हमारा डेवलपमेंट होता है, वो कहलाता है हमारी बॉडी के अंदर ओवरऑल चेंजेस। हमने ग्रोथ में किसकी बात करी, फिजिकल चेंजेस की, हमारे शारीरिक बदलाव की बात करी। लेकिन हम विकास के अंदर, हम डेवलपमेंट के अंदर अपनी पूरी बॉडी के अंदर किसी भी प्रकार से, चाहे वो हमारा मेंटल डेवलपमेंट हो रहा हो, हमारा इमोशनल डेवलपमेंट हो रहा हो, हमारा लिंग्विस्टिक डेवलपमेंट हो रहा हो, ठीक है, इन सभी को हम क्या कहलाते हैं, ये हमारे डेवलपमेंट होते हैं, ठीक है, ये हमारा विकास होता है। अब देखो जो डेवलपमेंट होता है वो सिर्फ फिजिकल ग्रोथ तक रुक के नहीं रह जाता है, वो हमारे शारीरिक वृद्धि तक रुक करके नहीं रह जाता है हमारा विकास। जो ग्रोथ होती है वो डेवलपमेंट का एक पार्ट है, जो हमारा वृद्धि है वो विकास का एक पार्ट है। अब उसके अंदर जो हमारा डेवलपमेंट होता है, जो हमारा विकास होता है, वो हमारे कैसे चेंजेस होते हैं, हमने जाना था कि जो ग्रोथ होती है वो क्वांटिटेटिव होती है, तो उसका उल्टा यानी जो हमारा विकास है, जो हमारा डेवलपमेंट है, वो हमारा क्वालिटेटिव चेंज होता है, यानी कि उसके अंदर जो होती है वो क्वालिटी में चेंज होता है, यानी कि हम उसको नंबर में तो नहीं गिन सकते, लेकिन हमें वो दिख जाता है कि हाँ भाई ये चेंज पर्सनैलिटी में आया है, ठीक है। अब उसके बाद जो Development होती है उसकी वजह से क्या होता है, डेवलप जैसे हमने ग्रोथ जाना, ग्रोथ की वजह से हमारी हाइट बढ़ती है, वेट बढ़ता है, हमारा साइज बढ़ता है। Development की वजह से जो हमारी बॉडी की फंक्शनिंग होती है, जो हमारे ऑर्गन्स होते हैं, जो हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम, न्यूरो सिस्टम या जो भी एक्सक्रीटरी सिस्टम, ये सभी जैसी हमारी Development होगी उसी प्रकार से ये भी सब अच्छे से फंक्शन करेंगे। या मतलब अगर हमारी Development अच्छी है तो हमारी पर्सनैलिटी अच्छी उभर करके आएगी, ठीक है। अब उसके बाद जो Development होती है, हमने जाना कि जो ग्रोथ होती है, ग्रोथ एक टाइम तक होती है, वो अडोलसेंस तक होती है, वो किशोर अवस्था तक होकर के रुक जाती है। लेकिन जो Development होती है उसको कहा जाता है वुम्ब टू टूम्ब, यानी कि माँ की कोख से लेकर के जब तक मनुष्य की मृत्यु नहीं होती, यानी जन्म से लेकर मृत्यु तक जो होती है उसको हम विकास कहते हैं। ये किसी भी क्षण रुकता नहीं है, ये किसी भी टाइम पर रुकता नहीं है। और उसके बाद जो हमारी Development होती है वो Development किस किस रूप में होती है, वो फिजिकल होती है, शारीरिक होती है, इंटेलेक्चुअल यानी जो हमारी आ, सोच है, हमारी जो मेंटल Development है, हम कितना अच्छे से सोच पाते हैं, जो हमारी तर्क शक्ति है, ठीक है। उसके बाद हमारी सोशल यानी सामाजिक हमारा हम कितना विकास हुआ है वो भी Development के कारण आता है। हमारा मोरल नैतिक विकास होता है, ठीक है। हमारा लिंगुअल Development होता है, हमारा भाषाई विकास होता है। तो ये सभी विकास के रूप हैं, ठीक है। अब उसके बाद ये जाना हमने कि क्या ग्रोथ है और क्या Development है। अब थोड़ा सा इसको कंक्लूड कर लेते हैं, थोड़े से इसके पॉइंट्स को हम फटाफट से रिवाइज कर लेते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट ग्रोथ का ये था कि ग्रोथ जो होती है वो नैरो कॉन्सेप्ट है, वो एक छोटा कॉन्सेप्ट है। वहीं जो Development है वो एक वाइडर कॉन्सेप्ट है। सेकंड पॉइंट, जो हमारी ग्रोथ होती है वो फिजिकल चेंजेस होते हैं, वहीं जो हमारी Development होती है वो हमारे ओवरऑल चेंजेस होते हैं। ग्रोथ के अंदर हमारा हाइट या कोई भी साइज है वो इंक्रीज होता है। Development के अंदर हमारी जो बॉडी की फंक्शनिंग होती है वो इफेक्टिव हो जाती है, वो प्रोग्रेसिव हो जाती है, प्रगतिशील हो जाती है। उसके बाद अगला पॉइंट, जो ग्रोथ होती है वो एक कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस, वो एक निरंतर चलने वाला प्रोसेस नहीं है, वो अडोलसेंस तक आकर के रुक जाता है। वहीं जो हमारी Development होती है, जो हमारा विकास होता है, विकास जो है निरंतर चलने वाला, निरंतर चलने वाली एक प्रक्रिया है, यानी वो हमारे जन्म से लेकर मृत्यु तक होने वाली एक प्रक्रिया है। उसके बाद अगला पॉइंट जो है हमारा ये है कि जो ग्रोथ होती है वो हमारी क्वांटिटेटिव होती है, यानी कि उसको हम संख्या में, वो संख्यात्मक होती है, उसको हम देख सकते हैं, उसको हम गिन सकते हैं कि आज हमारी इतनी ग्रोथ हो गई, आज हमारी इस चीज़ में इतनी वृद्धि हो गई। लेकिन जो हमारी Development होती है वो क्वालिटेटिव होती है, ठीक है, वो संख्यात्मक नहीं होती है। उसके बाद अगला पॉइंट हमारा ये होता है कि जो ग्रोथ होती है वो Development का हिस्सा है, ठीक है। ग्रोथ किसका हिस्सा है? Development का हिस्सा है, यानी वृद्धि विकास का एक हिस्सा है। और जो Development है, जो हमारा विकास होता है, विकास के अलग अलग हिस्से हैं, जैसे कि हमारा नैतिक विकास, हमारा सामाजिक विकास, हमारा मानसिक विकास, हमारा भाषाई विकास, ठीक है। तो ये हो गए Development के पार्ट्स। उसके बाद हमारा जो अगला पॉइंट आता है, अगला पॉइंट ये आ जाता है कि जो ग्रोथ होती है वो एक पर्टिकुलर एस्पेक्ट में हमारे अंदर बदलाव लेके आती है, यानी वो केवल हमारे शारीरिक रूप से बदलाव हमारे अंदर लेके आती है। लेकिन जो Development होती है, जो हमारा विकास होता है, वो हमारा एज अ होल, वो एक पूर्ण रूप से हमारे अंदर बदलाव लेकर के आता है और जो हमारी पर्सनैलिटी होती है उसको इफेक्टिव बनाता है, उसको उभार करके आता है। तो ये था हमारा ग्रोथ और Development. आई होप आप सभी को समझ आया होगा। Thank you so much for watching. Please do like, share and subscribe to my channel. Thank you for watching.